नमस्कार, स्वागत है आपका हमारी खास पेशकश में। लेकिन अभी की बड़ी खबर, यूक्रेन ने रशिया पर अटैक किया है एक मिसाइल से, ATACMS करके एक मिसाइल होती है, आ, उसका एक इम्पैक्ट इस तरह से देखने के लिए मिला कि मार्केट बंद होने से थोड़ी देर पहले ही ये खबर आई और उसका इम्पैक्ट मार्केट पर यह था, जो अच्छी खासी बढ़त के साथ इंडियन मार्केट कामकाज कर रहा था, उसके बाद सीधे तौर पर गिरता हुआ दिखाई दिया। मेरे सहयोगी भी जुड़ चुके हैं। संदीप जी, आ, मार्केट में एक अच्छी स्ट्रेंथ बनी हुई थी आज और हम बात भी कर रहे थे मॉर्निंग में इनफैक्ट कि अच्छा मार्केट काफ़ी दिनों बाद, सात आठ ट्रेडिंग सेशन बाद शायद ग्रीन मार्क में बंद होगा। कैसे, कितने पॉइंट की वॉलेटिलिटी ऊपरी स्तरों से देखने के लिए मिली, कौन-कौन से पर्टिकुलर इंडिसीज थी जो आपको लगा कि यहाँ पर ज़्यादा हैमरिंग हुई है?
Nifty की अगर हम शुरुआत करें, जैसे आप कह भी रहे थे कि सात दिन से लगातार बाजार गिर रहा था और आज एक होप जगी थी कि मार्केट में चाहे शॉर्ट कवरिंग सही या फिर रिलीफ रैली ही सही, मार्केट में काफ़ी अच्छा खासा दमखम देखने को मिल रहा था। Nifty में एक समय 300 अंकों से ज़्यादा की बढ़त देखने को मिल रही थी और अगर आप Nifty का चार्ट देखें जो कि आपके सामने है आपकी स्क्रीन के ऊपर, तो दो बजे तक आपको ऐसी कोई दिक्कत परेशानी या फिर ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं नज़र आ रही थी। दो बजे का आप लेवल देखेंगे तो आपको तेईस हज़ार सात सौ छियासठ नज़र आएगा। आज का जो हाई था तेईस हज़ार सात सौ अस्सी का था, यानी कि दो बजे के आसपास मार्केट डे हाई के आसपास के थे। लेकिन उसके बाद से आप देखिए लगातार जो चार्ट आपके सामने है, धड़ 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 करके मार्केट देखिए एक, एक तरफा बाजार में गिरावट देखने को मिली और गिरावट भी ऐसी थी कि हमने 23,500 का जो लेवल है उसको भी तोड़ दिया। आज की जो ओपनिंग थी वो 23,529 की थी और क्लोजिंग आप देखिए 23,518 की, यानी कि जहां हम ओपन हुए थे उसके नीचे ही बंद हुए। और ये जो गिरावट आई है, एक तरफा जो हमने गिरावट देखी थी, प्रेशर देखा मार्केट में, उसमें हम 23,500 के भी नीचे चले गए थे। आज का लो आप देखिए तेईस हज़ार चार सौ चौंसठ का है। तो हायर लेवल से प्रेशर इतना ज़्यादा था, जैसे आप बता रहे हैं कि आज जो अटैक हुआ है यूक्रेन की तरफ से रूस पर, उसमें एक चीज़ मैं भी आपको बता दूं विवेक जी कि आज हज़ारवां दिन है इस जंग का। चौबीस फरवरी 2022 को इस जंग की शुरुआत हुई थी और हज़ारवां दिन जो है आप कह सकते हैं कि ये भारी पड़ता हुआ दिखा है जब यूक्रेन की ओर से अब ये अमेरिका से जो मिसाइल मिली है हमको वो भी अब यूज़ कर दी गई हैं।
बिल्कुल।
और आप इसका जो आप आंकड़ों में कह रहे थे कि प्रेशर कितना देखने को मिला, जैसे मैंने कहा तेईस सात सौ अस्सी का हाई था और तेईस पाँच सौ अठारह पे हम बंद हुए, दो सौ बासठ अंक हायर लेवल से मार्केट करेक्ट होकर बंद हुआ है। तो आप समझ सकते हैं कि सात दिन का जो प्रेशर हम झेल रहे थे उसके बाद एक जो स्पाइक आया भी था, पूरी तरह से ये जो खबर आई है उसका आ, हमने पूरी तरह से इस गेंस को पूरी तरह से फिजल आउट कर दिया। इस खबर के मायने क्या हैं, डिटेल्स क्या हैं, I am sure आप काफ़ी कीनली ग्लोबल मार्केट्स को वॉच करते हैं विवेक जी, तो मैं आपसे समझना चाहूँगा। हज़ारवां दिन तो हो गया, चलिए ये तो एक साइकोलॉजिकल लेवल की बात हो गई, लेकिन ये जो रूस पर अटैक किया गया है यूक्रेन की ओर से, ये आज की बात तो नहीं है, पहले से चल रहा था, सुगबुगाहट तो बाजार को पहले से थी, आज तो चलो ये अटैक हो गया। पूरा ब्यौरा बताइए आखिर कहाँ से शुरुआत हुई और क्यों ये हो रहा है? कोई ट्रंप साहब की भी इसमें कोई चाल है क्या?
मुझे लगता है ये ट्रंप साहब की चाल ना होकर ये बाइडेन प्रशासन की चाल मुझे ज़्यादा लग रही है कि या तो वो युद्ध ख़त्म करना चाहते हैं और इस नोट पर ख़त्म करना चाहते हैं कि हमने देखिए रशिया से हम हारे नहीं हैं और हमने भी रशिया को टक्कर दी है और बिल्कुल ट्रंप साहब का प्रेशर ज़रूर है, ये मैं मान सकता हूँ, क्योंकि 20 जनवरी से पहले इनको डिसीजन लेना है।
तो ट्रंप साहब का प्रेशर है,
जो मार्केट में मेरी कुछ पार्टिसिपेंट से भी बात हो रही थी तो बाइडेन प्रशासन जाने से पहले ये नोट अपने ऊपर नहीं डलवाएगा कि ट्रंप आए, पूरी जियोपॉलिटिकल रिस्क खत्म कर दिया, दुनिया में शांति हो गई, तो हो सकता है कि वो युद्ध पहले अटैक करेंगे और फिर टेबल पर आ जाएंगे, 19 जनवरी से पहले युद्ध खत्म कर देंगे। ये भी एक पॉसिबिलिटी हो सकती है। या दूसरी पॉसिबिलिटी ये हो सकती है कि वो इतना खराब माहौल कर दें कि बातचीत के लिए कुछ स्कोप ही नहीं बचे।
स्कोप ही ना बचे, जगह ही ना बचे।
बिल्कुल, तो ये दोनों पॉसिबिलिटीज हैं। अब मार्केट थोड़ा सा इस चीज़ से डरता है। देखिए जियोपॉलिटिकल रिस्क अगर सेकंड सिनारियो पैदा हो जाता है तो ये तो बहुत लंबा हो जाएगा मामला फिर तो, कि ट्रंप के आने के पास आने के बाद भी कोई स्कोप नहीं बचेगा। अब जिस अभी तक ऐसा नहीं है कि यूक्रेन ने रशिया पर अटैक नहीं किए थे, ड्रोन अटैक किए थे, मॉस्को पर भी पीछे अटैक हुआ था और काफ़ी सारे ड्रोन मॉस्को में गए थे, लेकिन रशिया ने उसके बाद फिर काउंटर अटैक भी किया था। लेकिन इस बार ये जो हमला हुआ है ये मिसाइल से हुआ है और मिसाइल, ये जो मिसाइल थी इसकी जो मारक क्षमता है वो 190 माइल्स तक की है।
हम्म।
तो ये थोड़ा सा डीप इनसाइड जाकर रशिया में जा रही है और उसका एक इम्पैक्ट जो होगा वहाँ पे, जो अभी तक आम पब्लिक को, शायद रशिया की पब्लिक को इतना डर नहीं था कि हम रशिया में बैठे हम तो सुरक्षित हैं, लेकिन ये जो डर पैदा होगा ये थोड़ा सा नेगेटिव हो जाएगा। अब उससे क्या है कि जो पुतिन साहब हैं उन्होंने ऑलरेडी एक धमकी दे भी दी थी। आ, मैं लगातार दो दिन से अपने सेगमेंट में जो हम बीस बाजार एक शो करते हैं उसमें हमने बात भी की थी कि अगर उन्होंने परमाणु हमले की जो धमकी दी है, अगर उन्होंने कुछ भी एक थोड़ा भी आ, हल्का अटैक भी कुछ इस तरह का कर दिया तो ये थोड़ा सा मामला खराब हो सकता है।
अच्छा, बाजार को इसी चीज़ का ज़्यादा डर है। रशिया में जो लोग रह रहे हैं उनको तो ये डर हो गया कि ठीक है अब यूक्रेन से मिसाइल सीधी आ सकती है, इतनी मारक क्षमता है कि वहां तक पहुंच सकती है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
बाजार को डर इस चीज़ का नहीं था कि ये जो यूएस से इनको मिसाइल मिली उसका अटैक हो जाएगा, क्योंकि वो तो बाजार पहले से जानता था, दो दिन पहले से जानता था। अब मैं जो खबर पढ़ रहा हूँ, अगर आप उसकी पुष्टि कर पाएँ कि जो रशिया के प्रेसिडेंट हैं पुतिन साहब, उन्होंने एक नया डॉक्ट्राइन साइन कर दिया है, एक नया फरमान जारी कर दिया है कि जिसमें उन्होंने जो थ्रेशोल्ड्स हैं न्यूक्लियर वेपन्स को इस्तेमाल करने की जो थ्रेशोल्ड होती है या फिर जो कुछ शर्तें होती हैं, कुछ नियम कायदे कानून होते हैं, आप आफ्टर ऑल आप दुनिया में ही रहते हैं तो दुनिया को भी आपको देखना पड़ेगा, तो एक जो थ्रेशोल्ड है उसको उन्होंने लोअर कर दिया है, यानी कि उसके इस्तेमाल की जो संभावना है उसको बढ़ा दिया है।
बिल्कुल। अच्छा। हम्म हम्म बिल्कुल।
क्या यही बाजार का डर था जिस वजह से एकाएक हमने बाजार में गिरावट देखी और शायद सोना भी स्पाइक किया?
बिल्कुल, सोने ने स्पाइक कर दिया, चांदी ने स्पाइक कर दिया। अचानक से जैसे ही ये खबर आई है सोना करीब 600-700 रुपये एमसीएक्स पर चल चुका है। सिल्वर में भी इसी तरह का रुझान देखने के लिए मिल रहा है। जियोपॉलिटिकल रिस्क जब बढ़ेगा तो गोल्ड सिल्वर तो ज़रूर बढ़ेंगे, लेकिन जो आप बात, बात कर रहे हैं कि पुतिन ने इस तरह का ये एक कदम उठाने के, के संकेत दे दिए कि मैं अगर आपने अटैक किए तो मैं न्यूक्लियर पावर्स का इस्तेमाल कर सकता हूँ। ये अब लड़ाई नहीं है, ये लड़ाई तो एक हज़ार दिन से जैसे हम बात भी कर रहे हैं कि चल ही रही थी। अब बात है कि जब हम एंड पॉइंट पर आ रहे हैं लड़ाई के, ये दोनों ही कंट्री जब एंड पॉइंट पर आ रहे हैं, इनको दिख रहा है कि 19 जनवरी के बाद हमें लड़ाई तो ख़त्म करनी है, ट्रंप आकर ऐसा करेंगे, तो अब ये है कि कौन जीतेगा और कौन हारेगा, तो ये अपने को साबित करना है, यूक्रेन को भी करना है, रशिया को भी करना है। अभी तक ऐसा नहीं है कि रशिया अपने ऊपर ये टैग लगाकर चल रहा है कि हम जीत चुके हैं युद्ध, वो भी नहीं जीत पाए हैं। एक हज़ार दिन तक रशिया अगर रशिया जैसा सशक्त देश और युद्ध लड़ रहा है और वो जीत नहीं पाया, और यूक्रेन मुकाबला कर रहा है हज़ार दिन से, बिल्कुल एग्जैक्टली।
उसका यूक्रेन मुकाबला कर पा रहा है हज़ार दिन से, भले ही उसमें कोई भी सपोर्ट कहाँ से भी आ रहा हो।
तो ये इस समय अब बस केवल जीत का टैग लेना, इसके लिए मुझे लगता है ये लड़ाई है।
और जीत का टैग तो दोनों लेने के चक्कर में है, बाइडन साहब भी, ट्रंप साहब भी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
ट्रंप साहब के केवल अनाउंसमेंट मात्र से ही आप देखिए बाइडन साहब की कैसे रणनीति बदलती हुई दिखी है कि उन्होंने एकाएक उनको अप्रूवल भी दे दिया और उन्होंने अटैक भी कर दिया। तो कुल मिला के प्रेशर मुझे लगता है कि पुतिन साहब और जेलेंस्की साहब से ज़्यादा बाइडन और ट्रंप के ऊपर भी है कि उनमें से कौन ऐसा है जो कि geopolitical टेंशन को खत्म कर देगा या फिर जो 2022 से जंग चल रही है दोनों देशों के बीच में उसको कौन खत्म कर देता है।
बिल्कुल
तो उस लिहाज से फिर देखा जाए क्या ये मामला लंबा खिंचता हुआ दिखेगा या फिर आपको नहीं लगता कि कल को जो छुट्टी है बाजार में, महाराष्ट्र में इलेक्शंस हैं, उस वजह से भी बाजार गिर सकता है?
बिल्कुल। <laughs> देखिए, बाजार को तो जो करना था, बाजार इतने दिन से शॉर्ट चल रहा था इंडियन मार्केट में और उसकी एक कवरिंग आई थी मॉर्निंग से, लेकिन ये जो लास्ट में ट्रिगर आया, मुझे लगता है कि महाराष्ट्र का इलेक्शन तो मार्केट ने डिस्काउंट कर लिया था और उसके बाद शॉर्ट कवरिंग में कन्वर्ट भी हो गया था, लेकिन ये जो न्यूज़ आई है उसने थोड़ा सा एक नया कंसर्न पैदा कर दिया कि अब कल का दिन होगा, ऐसा तो नहीं कि हम घर जाएंगे और कुछ और टेंशन बढ़ जाएगी, कुछ और प्रॉब्लम हो जाएगी, तो कोई रिस्क नहीं लेना चाहता। रिस्क एपेटाइट सबकी खत्म हो चुकी है। तो मुझे लगता है कि ये ठीक है, लोगों ने अगर इसको मार्केट को थोड़ा गिराया है, प्रॉफिट बुकिंग की या शॉर्ट कवरिंग को शॉर्ट ही रहने दिया, तो कवरिंग खत्म कर दी, उसमें से शब्द हटा दिया, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, थर्सडे को देखेंगे, क्लैरिटी के साथ मार्केट में उतरेंगे।
चलिए, तो महाराष्ट्र के इलेक्शंस होने वाले हैं, उससे पहले एक्सपेक्टेड था कि जो तेज़ी बनी है बाजार में, हो सकता है थोड़ी सी लॉन्ग पोजीशंस हल्की होकर कम होकर बाजार में क्लोजिंग होती हुई दिखे, लेकिन ऐसी क्लोजिंग शायद ही कोई एक्सपेक्ट करके चल रहा था कि मार्केट हायर लेवल से पौने तीन सौ अंक गिर जाएगा या फिर जहां हम खुले थे उसके भी नीचे जाकर बंद होगा। लेकिन बहरहाल देखना ये होगा कि अब महाराष्ट्र के जो इलेक्शन के नतीजे आने वाले, हालांकि वो शनिवार को आएंगे, लेकिन कल शाम को इसके एग्जिट पोल्स आ जाएंगे, तो उसके ऊपर हम गुरुवार को रिएक्ट करते हुए दिखेंगे। तो उसका क्या बाजार के ऊपर रिएक्ट, रिएक्शन आता है वो देखना इंपॉर्टेंट होगा। साथ ही साथ ये भी देखना इंपॉर्टेंट होगा कि ये जो पूरा मामला चला है, अब यूक्रेन ने जो अटैक किया है उसके बाद काउंटर स्टेप क्या होता है, रशिया क्या स्टेप लेता है, क्या न्यूक्लियर बटन सही में दबता हुआ दिखेगा, उससे बाजार में कितना पैनिक बटन दबेगा, ये देखना बहुत इंपॉर्टेंट होगा। बहरहाल इस खास चर्चा को यहीं पर विराम देते हैं। विवेक जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
इस खास चर्चा में शामिल होने के लिए आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे अपडेट्स के लिए Money9 के साथ आप लगातार बने रहिए। नमस्कार।
नमस्कार।